अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी सायना नेहवाल ने अपने पति अर्जुन पुरस्कार विजेता पारुपल्ली कश्यप, जो अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, के साथ राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय से राजभवन में भेंट की। राज्यपाल ने हिमाचली परंपरा अनुसार सायना नेहवाल और पारुपल्ली कश्यप को हिमाचली टोपी शॉल भेंट कर सम्मानित किया और राजभवन का चित्र स्मृति चिन्ह के रूप में भेंट किया। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि हिमाचल प्रदेश एक सुंदर पहाड़ी प्रदेश है। यहाँ के युवा काफी प्रतिभाशाली हैं और अच्छे खिलाड़ियों के उनमें गुण मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि और अधिक सुविधाओं की कमी के कारण कई बार उन्हें उचित मंच नहीं मिल पाता है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में ही ऐसे प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को और उच्च स्तर की सुविधाएं उपलब्ध हों तो वो निश्चित तौर पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश व प्रदेश का नाम रोशन कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हिमाचल से अनेक खिलाड़ी आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन ये संख्या बढ़नी चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए अनेक सुविधाएं प्रदान कर रही है और ग्रामीण स्तर तक खेल के लिए अधोसंरचना विकास किया जा रहा है ताकि निचले स्तर से खिलाड़ी उभर सके। दत्तात्रेय ने कहा कि उन जैसे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों की मदद से हिमाचल प्रदेश में भी खेल अधोसंरचना के लिए संभावनाओं को तलाशा जा सकता है। उन्होंने कहा कि वे स्वयं खिलाड़ी रहे हैं, इसलिए खेलों के प्रति उनका विशेष लगाव रहा है। उन्होंने कहा कि वे चाहते हैं कि हिमाचल प्रदेश में भी खेलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर की और सुविधाएं विकसित हों। इस मौके पर सायना नेहवाल ने राज्यपाल का आभार व्यक्त किया और कहा कि वे हिमाचल प्रदेश में बैडमिंटन अकादमी खोलने की इच्छुक हैं। उन्होंने कहा कि उत्तर भारत से खिलाड़ी कोचिंग के लिए हैदराबाद और बेंगलुरु जाते हैं, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कोचिंग उन्हें उत्तर भारत में ही मिल जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि स्तरीय खेल के लिए कोचिंग बहुत जरूरी है और कोच अंतर्राष्ट्रीय स्तर के होने चाहिए ताकि परफॉर्मेंस दी जा सके। उन्होंने धर्मशाला में क्रिकेट स्टेडियम की भी तारीफ की। उन्होंने कहा कि ज्यादातर खिलाड़ी राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई बार पिछड़ जाते हैं। पारुपल्ली कश्यप ने कहा कि बहुत से खिलाड़ी उच्च ऊंचाई पर प्रशिक्षण के लिए विदेश जाते हैं, जबकि ये प्रशिक्षण हिमाचल में दिया जा सकता है। यहाँ संभावनाएं काफी हैं। उन्होंने कहा कि जहां तक बैडमिंटन के खेल का प्रश्न है, ये काफी महंगा खेल है और ज्यादातर कोच और सुविधाओं की कमी रहती है। इस दौरान सायना नेहवाल ने राजभवन का अवलोकन भी किया और यहां की वास्तुकला की प्रशंसा।